हाई एब्रीवन तो आज हम इस वीडियो के अंदर एक और टॉपिक पढ़ने वाल है एंड यह यहाँ पर कंक्लूड कर देंगे फिर यह टॉपिक भी कवर हो जाएगा ओके तो आज के इस वीडियो के अंदर हम टूँज यह में पढ़ने वाल है PCI, SCSI and USB busses के बारे में क्योंकि इस टाइप के questions हो सकता आपके paper के अंदर लिखने को आपको मिल सकते है तो आज इसके उपर हम चर्चा करेंगे यह single वीडियो से आपको most probably हर एक चीज समझ में आ जाएगी बट मैं आप से ही के request करूँगा कि पूरे lectures continuation में पढ़ना वो with the help of interfaces की या I.O. interfaces की help से ही I.O. devices के साथ communicate कर रहा होता है तो यह पता होना जरूरी है ठीक है तो यह अगर पता है तो वहीं यह lecture समझ में आ जाएगा तो I.O. devices यह है and CPU अगर I.O. devices को interact करना चारा है तो बीच में कहीं न कहीं I.O. interfaces आते हैं I.O. interfaces का concept आता है तो बीच में हम कहीं interface बना रहे है ठीक है बात समझ में आ रही है तो अब CPU जो डिरेक्टली I.O. के साथ interact नहीं करता है CPU interfaces के साथ interact करता है and interface फिर I.O. के साथ interact करते है and same अगर I.O. को CPU के requirement है तो फिर इस तरीके से जाएगा ठीक है बाया तो यह bi-directional है आ बही है समझ गए बही है यह हमने पहले ही पुरा standardly cover कर रहा है बीच बीच में सबी चीज़ तो सारे lectures continuation में पढ़ना तब जाके यह समझ में आपको already है जाएगा So अब बात करते हैं कि यह सारे buses का काम क्या है यह जो दो लाइन लिखी गई है बहुत ही जादा simple and straightforward line है So PCI, SCSI and USB buses are all the type of computer buses used for connecting peripheral devices ठीक है अब peripheral devices मतलब है input and output devices to a computer system तो भाया simple दीख रहा है हाँ भाया simple दीख रहा है कुछ बड़ी चीज़ दीख रही है नहीं एक लाइन से clear हो गया अब इनका full form इदर ही लिखा है PCI का मतलब है peripheral component interconnect ठीक है और sometime you can interconnected भी लिख सकते हो गलाइत नहीं है but PCI का नाम यही है peripheral component interconnect SCSI का small computer system interface small computer system interface and USB universal serial bus सभी ने USB ports use कियोंगे है न and data transfer आप लोगों ने किया ही होगा बिल्कुल भाया यह सब चीजने तो आपने कर रची होगी हो सकता आपने PCI और SCSI बस directly नहीं सुनी होगी but यह अगर आपको कह सकता हूँ CPU को अगर connect करना है peripheral devices के साथ तो यह काम आते है ठीक है बड़े यह buses काम आते है bus का काम यही है कि आप लोग में system bus पढ़ी होगी जिसके अंदर control bus, address bus और data bus यह तीनों bus से आती है यह सब मैंने detail में पढ़ाया है यह सब मैं continuation में ही पढ़ाता आ रहा हूँ ठीक है तो पहले lectures पढ़ना तब ही समझ में आएंगी चीज है क्योंकि होता है कही student कोई समझ में आता topic PCI, SCSI and USB सो आपको यह definition से ही पूरा clear understanding हो जाएगी बट शर्त यह यह कि पहले bus structure आना चीए पहले IO interfaces concepts clear होने चीए clear है सो PCI को सबसे पहले देख लेता है PCI का पूरा ना peripheral component interconnect बता दिया है is a standard bus for connecting various hardware components directly to the motherboard यह बहुत ही जादा important line है सो PCI bus के through हम क्या कर रहे होते है motherboard से directly hardware components को connect कर रहे होते है यह line अगर समझ गया तो भईया PCI bus का काम इतना ही है ठीक है अब PCI bus में bus में देखो कहीं multiple points अगर mate कर रहे होते है तो उसको bridge कहते है यह सब concept आप लोगों पो पता ही होंगे कोई बड़ी चीज नहीं है ठीक है भया समाझ गया simple चीज यह लिखी एक line से PCI supports high speed data transmission या high speed data transfer rates and is commonly used for connecting expansion cards such as network cards, sound cards, graphic cards तो यह सारे cards जात तर use होते हैं सही है भया PCI has gone through several iterations और iterations including PCI, PCI X, PCI Express with PCI being the most widely used today for high bandwidth and scalability बात समझ में आरी तो यह कुछ आप यहां पर देख सकते हो different different चीज है अब जो next is called SCSI बहुत simple विए में बता रहा हूं इस से ज़्याद आपको कहीं मिलेगा भी नी ठीक है कहीं पे भी नी मिलेगा यह definition अगर आप exam में लिखके आते हैं तो कोई भी आपको marks डिटर्ट नहीं करेगा ठीक है clear SCSI का पूरा नाम है हमने देख लिए the small computer system interface बहुत ही बढ़िया is a set of standard for connecting and transferring data between computers and the peripheral devices such as hard disk या hard drive, disk tapes or tape drives, scanners and the printers तो यह भी वही काम कर रहे होते हैं यहाँ पर motherboard वाला कोई concept लगता नहीं है clear है बात और SCSI बसको control काउन कर रहा होता है SCSI controller कर रहा होता है clear है बात तो यहाँ पर hard disk हो गया disk tape हो गया या फिर tape drives हो गया scanner हो गया, printer हो गया तो यह सारे devices अगर computer से connect करना चारहे हैं तो वो SCSI बसके through कर रहे होता है clear है यही line लिखनी है आपको यही सबसे major important line है और वहाँ पर motherboard वाली line बहुत जादा important है ठीक है SCSI supports high speed data transfer rates and allows for multiple devices to be connected to a single SCSI bus providing the flexibility and the scalability simple है बाया although SCSI was widely used in the past it has largely being replaced by the other interfaces applications such as SATA cables आप लोगोंने SATA cables सुनी होंगी SATA cables आती थी पहले तो वो cables SCSI का example होगे होगे and USB for other peripheral devices ठीक है for consumer's applications however it is still used in the certain enterprises and serve environment where high speed या high performance and reliability are paramounts ठीक है तो उस time पर SATA cable use की जाती थी बहुत ही बड़िया तो यह सब किसके examples है वाई SCSI के examples है clear होगी बात अब जो next चीज़ है which is called USB USB आप लोगोंने सुने होंगे USB का लगते है USB ports के अंदर लगते है हाँ भाईया तो वही है USB USB का पूरा नाम है Universal Serial Bus is a widely used standard for connecting peripherals devices to the computer laptops and other digital devices तो यह भी उसका काम भी होई है कि बहुत ही सिंपल USB support hot swapping important hot swapping के मतलब है hot swapping is the ability to connect and disconnect devices without powering down the computers यह बहुत जादे important बात है कि hot swapping करता है USB कैसे? हमें system को off करनी की जरुवत नहीं है हमें क्या हम running face अगर मेरे system run कर रहा है मैं USB cable लगाऊंगा हो सकता है data cable हो आपके phone की उसमें USB port होता है है ना जो कि आप laptop के साथ connect कर सकते हो है ना तो मैं उससे data share कर सकता हूँ without disconnecting without off my laptop ठीक है मैं को restart करने की जरुवत नहीं है मैं को power का button connect disconnect करने की जरुवत नहीं है मैं directly running face में ही सारे data share कर सकता हूँ जबकि अब देखी सुके हो ठीक है बाकी में क्या चीज़ होती है making it convenient तो इससे क्या होगा काम असान हो जाएगा for user to plug and play devices important है it provides power to connected devices eliminating the need of separate powers adapters for many peripherals clear है बाद USB support multiple data transfer speeds अब USB के अंदर ऐसा नहीं कि data बहुत ज़दा high rate आगा या low rate आगा तो इसमें depend करता है क्योंकि इसकी multiple data transfer होते है ठीक है तो latest version की बात करें तो USB 4 offering extremely high data transfer rates ठीक है USB 4 जो है बहुत ज़दा fast है clear है बाद बहुत simple चीज़ है USB ports आपने देखोंगे हाँ यह mouse वगेरा भी आजकल USB से ही connect हो रहे हैं बहुत ही बड़ी चीज़ है आप लोग अपने data भी अगर share करें phone का laptop के साथ तो आप एक तरफ USB और दूसरी तरह आपका charger का port होगा तो दोनों से क्या होगा data transfer हो जाएगा so USB is used for a wide range of devices including keyboard, mice, printers which is also called mouse, external storage smart phones and other तो इसाब मैंने आपको बताई दिया तो यह सब चीज़े हो गई भाया and this concept is completed इतना ही लिखो more than sufficient है worth it लिखो काम की चीज़े लिखो तो आपके marks कभी detect नहीं होगे ठीक है और यह बात बता देना कि भाया CPU directly IO से interact नहीं कर रहा होता है क्योंकि at the end हम बता क्यों रहे है बस पढ़ रहे है बस structure बताना है सबसे पहले और हमें बताना क्यों है कि भे यह IO interfaces की help से connect कर रहे क्योंकि यार at the end peripheral devices which is called IO devices computer से connect कर रहे है मतलब CPU से connect कर रहे है तो CPU और IO devices का ही तो connection है यह buses तो कहीं न रही है बीच में interfaces का roll आएगा ही आएगा तो बात समझ में आ रही है so I think यह वीडियो 101% सब इस्टूरेंट्स के लिए क्लियर हो चुकी है किसी को कुछ भी पूछना है बाई comment section पूछ सकते है and आज के लिए इतने रखते हैं मिलते नेक्स वीडियो के साथ बाई